दोस्तों welcome to AIMS COMPUTERLOGY. In this video we will know that how to use AI in Microsoft Excel. जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे Microsoft Excel का यूज हम A.i. के साथ कैसे कर सकते हैं। A.i. stand for artificial intelligence, जो मार्केट में बहुत तेजी से फैल रहा है और आज के अकॉर्डिंग आपको A.i. का नॉलेज आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं और वहाँ पर आपको एज ए Excel ऑपरेटर काम करना होता है तो आपकी जॉब खतरे में है। जी हाँ दोस्तों, किन लोगों की जॉब खतरे में, किन लोगों की जॉब खतरे में नहीं है, इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। पहले जान लेते हैं कि कैसे A.i. की हेल्प लेकर के हम Microsoft Excel के किन किन कामों को, घंटों के कामों को मिनटों में कन्वर्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मिनटों में नहीं सेकंडों में आप कर सकते हो। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, लास्ट तक जरूर देखना। चलिए सीधी बात, नो बकवास, ये वीडियो शुरू करते हैं खास, लेट्स बिगिन। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंटर पार्ट में आपको बताया है, A.i. की हेल्प से हम Microsoft Excel के काम को किस तरह से इजी से इजी बनाते हैं, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। जैसे मेरे पास Excel शीट में एक डेटा है जो एम्प्लॉय की डिटेल्स का डेटा है, यानी कि सब यहाँ पर एम्प्लॉय की डिटेल फील्ड है, जैसे कि एम्प्लॉय की आईडी, उसका name, age, city, pin code number और यहाँ पर gender, position, salary, joining date. Clear. तो यहाँ पर जितना भी रिकॉर्ड है सब एम्प्लॉय का रिकॉर्ड है, मीन्स जो भी एम्प्लॉय आपके पास आते हैं उनका रिकॉर्ड हमको मेंटेन करके यहाँ पर Excel शीट के अंदर रखना पड़ता है। ठीक है, कुछ दिन बाद अगर आपके बॉस ने आपसे ये कहा है या कुछ सालों बाद कि हमारे पास जितने भी एम्प्लॉय की लिस्ट है, क्लियर, जो ज्वाइनिंग हुए हैं उनकी ज्वाइनिंग डेट के अकॉर्डिंग हमको यहाँ पर वैल्यू निकाल करके दिखाओ कि ये एम्प्लॉय हमारे पास कितने साल, कितने दिन और कितने महीने से काम कर रहा है। मीन्स जैसे सपोज कर लो, मैंने एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक चार सोलह से एक काम कर रहा है, तो यहाँ पर इसको 16 यानी कि 2016 से लेकर के अब तक इसको कितने साल हमारे पास हो चुके, कितने दिन हो चुके और कितने महीने हो चुके, वो यहाँ पर निकाल करके दिखाओ। तो Excel के अंदर ऐसे काफ़ी सारे फंक्शन है, जैसे डेटी फंक्शन आप यहाँ पर लगा सकते हो, उसके अंदर एमडी फंक्शन लगाएंगे वगैरह वगैरह, ठीक है, नाउ फंक्शन लगाएंगे। तो उसको सोचने के लिए इस डेटा के अकॉर्डिंग आपको काफ़ी टाइम जाएगा, मतलब सोचना पड़ेगा, फंक्शन लगाना पड़ेगा, कौन सा फंक्शन कहाँ पर लगाना है। तो ये सब आप सेकंडों में कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, A.i. की हेल्प से अगर आपको इस डेटा के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला पता नहीं लग पा रहा है, ठीक है, तो आप A.i. की हेल्प लेकर के इस फॉर्मूला को यहाँ पर सेकंड में लगा सकते हो। वो किस तरह से, इस वीडियो में डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो आपको करना है, अगर आपको नहीं पता इस डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमको कौन सा फंक्शन लगाना है जो हमारी राइट वैल्यू निकल के आ जाए, तो उसके लिए करना क्या, आपको क्रोम ब्राउजर पर जाना है और chat gpt को लॉग इन कर लेना। जी हाँ दोस्तों, chat gpt एक मोस्ट पावरफुल टूल है। ये किस तरह से वर्क करता है इसके बारे में जान लेते हैं। आपको अपने क्रोम ब्राउजर पर जाना है, वहां पर जाकर के आपको ये वेबसाइट को सर्च करना है, chat dot openai dot com. Clear, ये वेबसाइट सर्च करेंगे। अगर आप फर्स्ट ऑफ ऑल वहां पर पहली बार जा रहे हैं तो आपके सामने ये लॉगिन के लिए मांगेगा, अपनी ईमेल आईडी डाल करके इसको लॉगिन कर लेना है। ऐसा क्लियर, तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। Chat gpt से रिलेटिव और भी वीडियोस आ चुकी है चैनल पर, सबकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, जरूर चेकआउट कर लेना।
तो आपके सामने ये इंटरफेस नजर आएगा। 3.5 इसका 4 वर्जन भी आ चुका है जो कि पैड है। आप फ्री वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड्स ऑन यू। अगर आप पैड लेना चाहते हो तो पैड भी यूज़ कर सकते हो, दोनों ही अमेजिंग है। तो यहाँ पर मैंने 3.5 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मांगता है how can I help you today, यानी कि इसको ये बताना होता है। देखो जिसको प्रॉम्प्ट लिखना आता है, यानी कि कोड, सवाल जवाब करने आते हैं, मतलब ये समझो कि ये को पायलट यानी कि एक रोबोट है एक्चुअली, ठीक है। तो आप इसको सिर्फ क्वेश्चन बताना होता है आपको अपने डेटा के अकॉर्डिंग इससे क्या करवाना है। अगर आपको वो यहाँ पर क्वेश्चन करना सही तरीके से आता है तो ये सही तरीके से आपको आंसर देगा निकाल करके। Is that clear? तो जो लोग प्रॉम्प्ट लिखना जानते हैं तो वो इससे बहुत ही यानी कि घंटों के काम को मिनटों में कन्वर्ट करा करके रख सकते हैं इसकी हेल्प से। तो करना क्या है, जैसे कि मेरे पास डेटा है, इस डेटा के अकॉर्डिंग मुझको वैल्यू चाहिए, तो उसके लिए करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिख करके रखा है, ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो मैंने ये लिखा है प्रॉम्प्ट लिखने के लिए, I am Excel operator, I have data in Excel file in which I column has employee joining date and now I want to calculate how many years, months and as well as days has it been since its employee has joining the company, give me a formula for that. ये इंग्लिश में था, हिंदी में बता देता हूँ। मैंने इसमें लिखा कि मैं एक एक्सेल ऑपरेटर हूँ और मेरे पास एक्सेल में एक एक्सेल का मतलब डेटा है जिसमें आई कॉलम के अंदर एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग डेट लिखी है और मैं चाहता हूँ कैलकुलेट करना किसको, ईयर को, मंथ को एंड डेज को। Is that clear? जो एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग डेट में जुड़ी हुई है, और give me a formula for that, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यानी कि प्रॉम्प्ट उसको लिख देना। कहने का मतलब यही है कि chat gpt को जा करके सिर्फ ये बताना है कि आपके पास जो भी डेटा है उसमें से आप उससे क्या पूछना चाहते हैं। ज्वाइनिंग डेट के हिसाब से हमको मंथ, ईयर और डेज निकालना है, सिंपल। वही हमने यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट कोड में लिखा है यहाँ पर, क्लियर। तो मैं इसको कर लेता हूँ पूरे को कॉपी, और डिपेंड ये करता है कि आपको जरूरी नहीं कि ये इंग्लिश में ही लिखना है, इज दैट क्लियर? आप उसको हिंदी में भी लिख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर हिंदी में लिख करके रखा हुआ है। मैं एक एक्सेल ऑपरेटर हूँ, वही सेम ऊपर जो मैंने लिखा था आप हिंदी में भी लिख सकते हो, जैसे चैटिंग करते ना आप उस तरह से इसको चैटिंग करके बता सकते हो, सिंपल। मैं एक एक्सेल ऑपरेटर हूँ, मेरे पास एक्सेल में डेटा है जिसमें आई कॉलम में एम्प्लॉय ज्वाइनिंग डेट है और अब मुझे कैलकुलेट करना है हर एक एम्प्लॉय को कितने साल, महीने और आ, साथ ही में कितने दिन हुए हैं कंपनी में ज्वाइन किए हुए। Is that clear? इसके लिए मुझे फॉर्मूला दे दो। तो आप डिपेंड्स ऑन यू, आप कौन सा भी फॉर्मूला यानी कि कौन सा भी कोड यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। चलो मैं यहाँ पर हिंदी वाला ही पेस्ट कर लेता हूँ। मैं इसको कर लूँगा सिलेक्ट, कंट्रोल सी बटन पेस्ट करूँगा, chat gpt पे जाऊँगा और यहाँ पर आकर के कंट्रोल वी बटन प्रेस करूँगा। Is that clear? यानी कि कोड मैंने वहाँ से उठाया और सिंपल यहाँ पर पेस्ट कर दिया। इतना करना आपको एक बार ये कंफर्म कर लेना है कि यहाँ पर जो आई कॉलम आपने हमने यहाँ पर दिया है यानी ज्वाइनिंग डेट के अकॉर्डिंग हमको यहाँ पर फॉर्मूला चाहिए, वो राइट है कि रॉन्ग है। हम यहाँ पर अपने गूगल शीट्स और शीट के अंदर जाएंगे और ये ज्वाइनिंग डेट जो हमारी आई कॉलम के अंदर ही लिखी है, इज दैट क्लियर? तो ये हम चेक कर लेना है और यहाँ से इसको राइट कर लेते एक बार और यहाँ पर जैसे कि मैं आई लिख देता हूँ, बस इतना क्लियर करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एरो की पे क्लिक करना है। जैसे एरो की पे क्लिक करेंगे तो ये आपको विद इन सेकेंड के अंदर आपके सामने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से फॉर्मूला लिख करके दे देगा। वाओ, इट्स अमेजिंग। आप यहाँ पर देखेंगे जैसे मैंने यहाँ पर इसको प्रॉम्प्ट दिया था तो इसने उसी लैंग्वेज में, यानी कि जिस लैंग्वेज में हमने इससे पूछा था उसी लैंग्वेज में आंसर भी दिया है। ये कह रहा बिल्कुल मैं आपको एक फॉर्मूला दूंगा जो आपको हर एक एम्प्लॉय ज्वाइनिंग डेट के साथ से लेकर आज तक कितने साल, महीने और दिन बीत चुके हैं वो कैलकुलेट करेगा। Is that clear? तो यहाँ पर नीचे फॉर्मेट वो दिखा भी रहा है। ये कह रहा है कि डेट इफ फॉर्मूला, यानी कि ये फॉर्मूला आपको लगाना है तो आपका ईयर मंथ कैलकुलेट वहाँ पर हो जाएगा इसी तरीके से। बस आपको ये फॉर्मूला लिखने में वहाँ पर घंटों जाते हैं, यानी कि सोचते क्या फॉर्मूला लगाना है क्या नहीं लगाना है, ईयर डेट वगैरह, मंथ वगैरह, टू डे फंक्शन, काफ़ी सारे फंक्शन है यहाँ पर। तो इसको सिर्फ कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद आपको एक्सेल शीट के अंदर आना है, यहाँ पर आकर के डायरेक्ट पेस्ट कर दो, कंट्रोल वी, बस आपको इतना करना है। वाह, यू कैन सी जैसे मैंने यहाँ पर पेस्ट करा, इसको बोल्ड कर लेता हूँ, थोड़ा साइज बड़ा करके मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर ये फिल करा तो इस डेट के अकॉर्डिंग इसने यहाँ पर दिखा दिया है सात साल ग्यारह महीने नौ days, nine days. Is that clear? यानी कि इसका अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पर निकालने जाते हो तो देखो कितना बड़ा, आप फॉर्मूला बार में देख पाओ, यहाँ पर देखो कितना ये लंबा चौड़ा फॉर्मूला यहाँ पर लगाया था। ये आपको मैनुअली यहाँ पर टाइप करना पड़ता तब जाकर के ये आंसर आता, तो इतना टाइम नहीं है हमारे पास। इसको मैंने यहाँ पर सिर्फ chat gpt जाकर के क्वेश्चन बताया, जिससे कि हमारे बॉस ने हमसे कहा था इस डेटा के अकॉर्डिंग ज्वाइनिंग डेट के हिसाब से यहाँ पर ईयर, मंथ और डेज निकाल करके दिखा दो। बस सभी का मुझको नीचे देखना है, पकड़ के नीचे की ओर ड्रैग कर देंगे। यू कैन सी सभी का यहाँ पर निकल के प्रॉपर तरीके से आ चुका है, है कि नहीं अमेजिंग? तो अगर आप ये करने जाते तो घंटों का टाइम आपका जाने वाला था। Is that clear? तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टोटल, हेडर में मैंने ये डाला। तो ये ट्रिक कैसी लगी, अमेजिंग थी ना? कमेंट्स में अभी का भी लिख दो अमेजिंग। Is that clear? और ऐसी और मोर अमेजिंग वीडियो के लिए chat gpt के ऊपर और वीडियोस आ चुकी है, डिस्क्रिप्शन में उन सभी की लिंक है, जरूर चेकआउट कर लेना जाकर के। chat gpt अपना आप में बहुत ही पावरफुल टूल है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल टूल है, ठीक है। अब मैं आपको ये बता दूं कि chat gpt यानी कि A.i. किन किन लोगों की जॉब खाने वाला है। देखो मैं आपको बताऊं, A.i. का नॉलेज आज के दौर के हिसाब से आपको आना कंपलसरी है। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों को A.i. नहीं आता, A.i. का यूज़ करना नहीं आता, उन लोगों की जॉब खतरे में है। जिन लोगों को A.i. यूज़ करना आता है उन लोगों की जॉब खतरे में नहीं है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, अगर आपको A.i. यूज़ करना आता है, इज दैट क्लियर, तो आप A.i. की हेल्प से अपने कामों को बहुत ज़्यादा आसान बना सकते हो, ठीक है। तो आपको भी A.i. का यूज़ होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चैनल पर बने जरूर रहना, A.i. से रिलेटेड वीडियोस आती रहेगी। आज के लिए बस इतना ही। चलिए सीखते रहे, सिखाते रहे। Thank you so very much watching this informative video. Bye bye.